दोस्तों आज हम सीखेंगे Infinix Phone में Lock Screen पर कंट्रोल सेंटर को लॉक कैसे करते हैं और नोटिफिकेशन सेंटर को लॉक कैसे करते हैं। आप देख सकते हैं मेरे Infinix Phone में Lock Screen पर लॉक लगा हुआ है, इसके बावजूद कंट्रोल सेंटर यहां पर ओपन हो रहा है और नोटिफिकेशन सेंटर भी ओपन हो रहा है। तो अगर आप चाहते हैं Lock Screen पर नोटिफिकेशन पैनल ओपन ना हो Infinix Phone में, तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में आ जाना है। इसके बाद दोस्तों यहां पर आपको एक सेटिंग देखने के लिए मिलेगी नोटिफिकेशन सेंटर। आपको नोटिफिकेशन सेंटर की सेटिंग को ओपन करना है। यहां पर आपको मोर सेटिंग्स पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहां पर आपको एक सेटिंग मिलेगी swipe down on lock screen, आपको इसे ओपन करना है। तो यहां पर आपको दो सेटिंग देखने के लिए मिल जाएगी, नोटिफिकेशन सेंटर और कंट्रोल सेंटर। तो आपको क्या करना है, इन दोनों ही सेटिंग को बंद कर देना है। दोनों ही सेटिंग को मैंने बंद कर दिया। अब मैं लॉक करता हूं मोबाइल को, आप देखेंगे स्क्रीन पर लॉक लगा हुआ है और यहां पर आप देखेंगे कंट्रोल सेंटर ओपन नहीं हो रहा है और नोटिफिकेशन सेंटर भी ओपन नहीं हो रहा है। तो इस तरह से दोस्तों आप Infinix Phone में Lock Screen पर नोटिफिकेशन पैनल को लॉक कर सकते हैं। सेटिंग को मैंने ऑन कर दिया है, तो आप देखेंगे यहां पर कंट्रोल सेंटर भी ओपन हो रहा है और नोटिफिकेशन सेंटर भी ओपन हो रहा है। तो अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो को शेयर कर देना व्हाट्सएप फेसबुक पर।